देखिए, लगभग लगभग ये केस अपने सुनवाई के अंतिम चरण में चल रहा है और मुझे पूरी उम्मीद है कि न्यायालय से मुझे न्याय मिलेगा। कोई भी टिप्पणी गलत नहीं कही थी, मैंने जो कहा वो साबित भी हुआ और बिक्रम मजीठिया के मामले में ये मामला चल रहा है। आज न्यायालय ने अगली तारीख 18 तारीख लगाई है। इनके पास कोई सबूत नहीं है। भ्रष्टाचार बीजेपी ने किया है। 60 करोड़ रुपए की रिश्वत शराब घोटाले में बीजेपी ने शरद चंद्र रेड्डी से खाई है। बिक्रम मजीठिया को कहां सपना आया मुझे नहीं पता। उनको अपने केस के बारे में देखना चाहिए, अपने गुनाहों के बारे में देखना चाहिए। बिक्रम मजीठिया को आम आदमी पार्टी के बारे में बोलने का अधिकार नहीं। अभी पंजाब के जो बाय इलेक्शन है, जो जलंधर वेस्ट का, उस पे हम लोगों ने पूरा फोकस किया हुआ है। खुद भगवंत मान जी, वहां के मुख्यमंत्री और तमाम हमारे मंत्री, वो सब चुनाव प्रचार में हैं। मैं भी दिल्ली से कल आया हूं और वहां के चुनाव प्रचार में हूं। जलंधर की सीट हम लोग जीतेंगे और भी जो बाय इलेक्शन आने वाले दिनों में होंगे।
ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਰਾ- ਰਾਜ ਸਭਾ ਸਾਂ- ਸਾਂਸਦ ਜੋ ਨੇ Sanjay Singh ਜੀ ਅੱਜ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਗ- ਅ, ਗੁਰੂ ਨਗਰੀ ਦੀ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅ, ਪੇਸ਼ੀ ਸੀਗੀ। ਤਾਂ ਅ, ਮਾਣਹਾਨੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਕਿ ਪੁਰਾਣਾ ਮਾਮਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਫੇਰ ਤੋਂ ਤਰੀਕ ਸੀਗੀ। ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜੋ ਰਾਜ ਸਭਾ ਸਾਂਸਦ ਨੇ ਅ, ਜੋ ਸ਼੍ਰੀ Sanjay Singh ਜੀ ਅੱਜ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਤਰੀਕ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਅ, ਇਸ ਅ, ਜੋ ਕਿ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੋਰਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਿਆਂ ਦੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਐਕਸਕਲੂਸਿਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਸ਼੍ਰੀ Sanjay Singh ਜੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ Sanjay Singh ਜੀ ਇੱਥੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਪੇਸ਼ੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਗੇ। ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ। ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਨਗਰੀ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਤਾਂ Sanjay Singh ਜੀ, ਜੀ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ ਸਰ, ਅੱਜ
जी सर, सबसे पहले तो इस केस के बारे में अभी क्या स्टेटस है, आज आप पेश हुए थे?
देखिए, लगभग लगभग ये केस अपने सुनवाई के अंतिम चरण में चल रहा है और मुझे पूरी उम्मीद है कि न्यायालय से मुझे न्याय मिलेगा। मैंने कोई भी टिप्पणी गलत नहीं कही थी, मैंने जो कहा वो साबित भी हुआ और बिक्रम मजीठिया के मामले में ये मामला चल रहा है। आज न्यायालय ने अगली तारीख 18 तारीख लगाई है और अ, जल्द ही ये मामला अंतिम सुनवाई की ओर बढ़ के इसमें आदेश आएगा।
और वो क्या कारण रहे थे? अरविंद केजरीवाल ने तो माफी मांग ली थी इस मामले में।
कितनी बार एक ही चीज को पूछोगे और कितनी बार मैं बताऊं? देखिए, आ, दूध का दूध पानी का पानी हो चुका है। पीएमएलए के मामले में अगर किसी न्यायालय से आपको जमानत मिलती है तो उसमें पहली शर्त होती है कि न्यायालय को यह लगना चाहिए कि व्यक्ति निर्दोष है। न्याय बिंदु जी की कोर्ट ने, लोअर कोर्ट ने, ट्रायल कोर्ट ने, ईडी की कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल को जमानत दी। उस जमानत के आदेश की कॉपी के बगैर ईडी ने जबरदस्ती जाके हाई कोर्ट से झूठी बातें करके ऑर्डर की कॉपी के बगैर स्टे ले लिया उनकी रिहाई पर। भारत के न्यायपालिका के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ पहले। तो ये सारा देश देख रहा है कि किस तरह से बीजेपी की सरकार, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार हमारे पीछे पड़ी हुई है। केजरीवाल जी को जेल में डाला, मनीष सिसोदिया जेल में है, सत्येंद्र जैन जेल में है, मुझे छह महीने जेल में रखा। इनके पास कोई सबूत नहीं है। भ्रष्टाचार बीजेपी ने किया है। साठ करोड़ रुपए की रिश्वत शराब घोटाले में बीजेपी ने शरद चंद्र रेड्डी से खाई है। इसका सबूत चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है इलेक्टोरल बॉन्ड के रूप में। तो कार्रवाई उनके ऊपर होनी चाहिए, कार्रवाई उनके ऊपर होनी चाहिए। और इसलिए मुझे लगता है कि जल्द ही सुप्रीम कोर्ट से अरविंद केजरीवाल के मामले में उनको भी न्याय मिलेगा और जमानत मिलेगी, वो लोग भी बाहर आएंगे। ये पॉलिटिकल वेंडेटा है, राजनीतिक प्रतिशोध के कारण, राजनीतिक दुर्भावना के कारण हमारी पार्टी के नेताओं को परेशान किया जा रहा है और उनको जेल में डाला गया है।
अग्निवीर के मामले में कहा कि कंपलसरी और इंश्योरेंस अलग अलग मामले।
देखिए, ऐसा है, पंजाब की सरकार ने जो भी पंजाब का बेटा, वो चाहे पंजाब पुलिस में हो या सेना में जवान हो, अगर वो शहीद होता है तो उसके परिवार को एक करोड़ रुपए की सम्मान राशि दी जाएगी। जो मामला इस समय पूरे देश में चर्चित है, अगर आप देखेंगे तो उसमें भारतीय जनता पार्टी का झूठ, संसद के अंदर बोला गया झूठ पूरे देश के सामने उजागर हो गया। शहीद अजय कुमार के परिवार को भगवंत मान जी की सरकार ने एक करोड़ रुपए की सम्मान राशि उनके परिवार से मिलके दी, उनकी बहन को नौकरी देने का आश्वासन दिया, जैसे उनकी बीए की डिग्री कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन केंद्र सरकार इंश्योरेंस के पैसे को ये कह रही है कि हमने उनको एक करोड़ की आर्थिक सहायता दी, वो पूरी तरीके से गलत जानकारी है। और अब वो भी उनके परिवार के बयान के बाद मोदी सरकार का झूठ सामने आ चुका है। ये शहीदों का सम्मान नहीं करते, ये सेना का सम्मान नहीं करते, ये भारत माता की रक्षा के साथ सौदा सौदा कर रहे हैं, देश की सेना को कमजोर कर रहे हैं। ठेके पे सेना नहीं रखी जा सकती और अग्निवीर योजना ठेके पर सेना रखने की योजना है। चार साल के ठेके पे आप सेना को रख रहे हैं। अगर ये इतनी अच्छी योजना है तो मैं कहना चाहता हूं बीजेपी के मंत्रियों को, बीजेपी के सांसदों को, बीजेपी के विधायकों को, अपने बेटों को भी अग्निवीर बनाओ ना, तब पता चलेगा आपको। तो इसलिए भारत की सेना के साथ ये समझौता है, सुरक्षा है के साथ समझौता है, देश की सेना को कमजोर करने की कोशिश है और ठेके पर सेना नहीं रखी जा सकती। यह आम आदमी पार्टी का स्टैंड है कि अग्निवीर योजना वापस ली जाए और जैसे सेना में पहले भर्ती होती थी वैसे ही भर्ती की जाए।
शशि थरूर ने कहा है कि 400 पार पंजाब भाजपा के नहीं हुए लेकिन यूके में लेबर पार्टी के हो गए हैं।
देखिए, यूके में अगर गलती हो गई ऋषि ऋषि सुनक से, अगर यहां के एग्जिट पोल वालों को ऋषि सुनक हायर कर लेते तो वहां भी 400 पार कर देते हैं हमारे यहां के जितने भी ये एग्जिट पोल वाले थे। मैं नाम नहीं लूंगा, सारे लोगों को आप जानते हैं।
सर हरियाणा में
400 पार एक झूठा नारा था जिसको प्रधानमंत्री और बीजेपी ने पूरे देश को भ्रमित करने के लिए दिया। जनता ने उनको तड़ी पार किया, उन्होंने 400 पार का नारा दिया। ये सरकार ज्यादा दिन चलेगी नहीं, आप लोग देख लीजिएगा। सरकार बनी जरूर है लेकिन चलेगी नहीं, क्योंकि बैसाखी के सरकार सरकार है, बैसाखी के सहारे ये सरकार चल रही है और ये सरकार गिरेगी जल्दी।
सर हरियाणा में विधानसभा
विक्रम मजीठिया जी ने दावा किया है कि 10 तारीख के बाद पंजाब के सीएम कुलतार संधवां होंगे।
अब विक्रम मजीठिया को कहां सपना आया मुझे नहीं पता। उनको अपने केस के बारे में देखना चाहिए, अपने गुनाहों के बारे में देखना चाहिए।
आपका क्या कहना
विक्रम मजीठिया को आम आदमी पार्टी के बारे में बोलने का अधिकार नहीं।
या होंगे या नहीं होंगे आपका क्या कॉल है
अरे भगवंत मान मुख्यमंत्री हैं यहाँ के, अपने मन से कोई नई नई बातें आप लोग चलाते रहेंगे उसका कोई मतलब थोड़ी है।
सर हरियाणा में विधानसभा
विक्रम मजीठिया आम आदमी पार्टी का नेता थोड़ी है, विक्रम मजीठिया अकाली दल का नेता है।
हरियाणा में विधानसभा चुनाव
उसको ये बताना चाहिए उसके पार्टी में कौन कौन रहेगा, कौन कौन छोड़ेगा। रोज तो छोड़ छोड़ भाग रहे हैं उसकी पार्टी के लोग।
सर हरियाणा में विधानसभा चुनाव आने वाले हैं क्या अ, आम आदमी पार्टी कांग्रेस के साथ वहां पे कोलिशन करने जा रही है?
ये हमारे पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल जी जल्द ही जेल से बाहर आएंगे। उसके बारे में, हरियाणा के बारे में हम लोग तय करेंगे क्या वहां पे करना है। अभी पंजाब के जो बाय इलेक्शन है, जो जलंधर वेस्ट का, उस पर हम लोगों ने पूरा फोकस किया हुआ है। खुद भगवंत मान जी, वहां के मुख्यमंत्री और तमाम हमारे मंत्री, वो सब चुनाव प्रचार में है। मैं भी दिल्ली से कल आया हूं और वहां के चुनाव प्रचार में हूं। जलंधर की सीट हम लोग जीतेंगे और भी जो बाय इलेक्शन आने वाले दिनों में होंगे उसको हम लोग जीतेंगे।
अमृतपाल के परिवार ने बत्ती जलाई।
जिताइए जिस तरह उनको शपथ दिलाएगी कल, जिस तरह शपथ दिलाएगी, क्या कहेंगे आप?
सर थोड़ा माइक पीछे रख,
शपथ दिलाना एक संसदीय प्रक्रिया है।
थोड़ा पीछे कर।
शपथ दिलाने का, शपथ दिलाना एक संसदीय प्रक्रिया है और वो अधिकार संसद का होता है।
हाँ, ਦੇਖਿਓ ਜੀ, ਦੇਖਿਓ ਪਲੀਜ਼।
ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅੱਜ, ਅ, ਜੋ ਸਾਂਸਦ, ਰਾਜ ਸਭਾ ਸਾਂਸਦ ਜੋ ਅੱਜ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਸਨ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੇ ਬਿਆਨ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਈ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਾਧੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਨਗਰੀ ਦੀ ਜੋ ਕੋਰਟ ਆ ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ Sanjay Singh ਜੋ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਰਾਜ ਸਭਾ ਸਾਂਸਦ ਨੇ, ਉਹ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਨਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਕਈ ਵੱਡੇ ਬਿਆਨ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਤਾਂ, ਅ, ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਕਈ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਧੇ ਗਏ ਨੇ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸੰਦੀਪ ਕੁਮਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਕਸ਼ੇ ਸੁਨਕ, Jagbani ਟੀਵੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ।